हेलो फ्रेंड्स, Shudh Tasty Bhojan में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं bathua ka raita, या जिसे हम बथौड़ी भी बोलते हैं। और ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है, बहुत ही हेल्दी होता है। सर्दियों में इसे हम बनाते हैं। तो चलिए देखते हैं हमने इसे कैसे बनाया। बहुत ही आसान तरीके से बनाया है। सबसे पहले हम ले लेंगे एक हांडी में हमने दही ले ली है, घर की दही है, और ये ले लिया हमने बथुआ। बथुए को हमने उबाल लिया है और बथुए को हमने डंडी सहित उबाल लिया है। इसकी डंडी हमने हटाई नहीं थी। और इसके बाद हम इसे पीसेंगे नहीं, हम ग्रेटर से ग्रेट करेंगे। तो ये बड़े वाला ग्रेटर है, इसी से हम इसे ग्रेट कर लेंगे। तो ये बिल्कुल महीन हो जाएगा और बहुत ही बारीक बारीक हमारा बथुआ बनकर तैयार हो जाएगा। इसे हमें पीसने की भी ज़रूरत नहीं होगी। तो बहुत ही आसान तरीके से बन जाएगा। देखिए सारी डंडियाँ ऊपर आ गई हैं और अंदर से देख सकते हैं आप, कोई भी डंडी इसमें नहीं है और ये बहुत ही बारीक हो गया है। तो हमें इसी तरीके से इसको रखना है। इसके बाद हम दही लेंगे और दही में ये बथुआ डाल देंगे। देखिए ये इस तरीके से सारे बथुए को हम डाल देते हैं, ये देखिए। और इसके बाद हम इसे चम्मच से चला देते हैं और दही को अच्छे से फेंट लेते हैं। बथुआ और दही को हम अच्छे से फेंट लेंगे, जिससे कि बथुआ भी दही में अच्छे से मिल जाएगा और दही भी हमारी अच्छे से फेंट जाएगी। तो इस तरीके से हम दही को अच्छे से फेंट लेते हैं। ये देखिए दही को अच्छे से फेंट लिया है और बथुआ अच्छे से इसमें मिल गया है। इसके बाद इसमें छोंक लगाएंगे और थोड़ी सी दही हम अलग निकाल लेते हैं, क्योंकि हमें छोंक लगाना है तो दही थोड़ी ज़्यादा लग रही है। इसके बाद हमने गैस पर रख दिया है, एक चमचा रख दिया है, या आप कोई छोंक के लिए कोई पैन रख सकते हैं। इसमें हम डाल रहे हैं तेल, थोड़ा सा ही तेल डालेंगे और उसके बाद हम तेल को गर्म होने देंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा इसमें डाल देंगे हम मेथी दाना और मेथी दाने को हम थोड़ी देर के लिए भुनने देंगे। तो इस तरीके से एक बार चला देते हैं। इसके बाद डाल देंगे हम जीरा। दोनों चीज़ों को भून लेंगे। तेल काफ़ी गर्म है तो बहुत जल्दी से भुन जाता है। इसके बाद हम डाल रहे हैं इसमें सरसों और इसके बाद डाल देंगे हींग। और बहुत जल्दी से हमें डालना है, सारा सामान आप तैयार रखें, नहीं तो छोंक आपका जल सकता है। इसके बाद डाल देंगे इसमें लाल मिर्ची और देखिए छोंक बिल्कुल तैयार हो गया है। इसके बाद इसे डाल देंगे और ढक देंगे। तुरंत ही हमें डालना होता है, तुरंत ही ढकना होता है। और पाँच से सात मिनट के लिए हमने इसे ढककर छोड़ दिया था। और इसके बाद देख सकते हैं आप जो धुआं है वो अभी भी निकल रहा है इसमें से। और इसी तरीके से आपका धुआं इसके अंदर होना चाहिए, तभी आपका धुआं जो है वो अच्छे से लग पाता है, आपका जो छोंक है वो अच्छे से लग जाता है। तो देखिए इसमें हमने दही भी मिला दी है, जो दही हमने पहले निकाल ली थी वो दही भी हमने इसमें मिला दी है। इसके बाद ये बिल्कुल तैयार है। इसके बाद हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। हमने अभी तक नमक का यहाँ पर यूज़ नहीं किया है। आप नमक तभी डालें जब आप इसे सर्व कर रहे हैं। तो मैं इस बाउल में नमक डाल दूँगी। तो ये मैंने काला नमक और सफ़ेद नमक डाल दिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक का यूज़ कर सकते हैं। देखिए बथौडी बनकर तैयार है।
मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एवरीवन।